Smart Naukri में आप सभी का स्वागत है। मैं अनुज कुमार। दोस्तों, तीन अपडेट्स हैं और तीनों अपडेट्स के बारे में मैं आप सभी को जल्दी बता देता हूं। एम्स का है, IPU का है और ICAR का भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक Smart Naukri को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला अपडेट्स आप सभी को देता हूं एम्स का। एम्स ने अपना फाइनल रजिस्ट्रेशन का डेट एक्सटेंड कर दिया है और अब 11 मई तक कर दिया है। 11 मई के पहले आप इसमें फाइनल रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बीच में स्टार्ट किया था, आज से कुछ दिन पहले स्टार्ट किया था, लेकिन पेमेंट बहुत सारे स्टूडेंट्स का पेमेंट नहीं हो पा रहा था और बहुत सारे स्टूडेंट्स का पेमेंट हो गया था, तो फिर से इसको री-, रीओपन कर दिया गया है। जिस स्टूडेंट्स का पेमेंट हो गया है उनको नहीं करना है, लेकिन उन स्टूडेंट्स को मैं एक बात बोलूँगा कि आप ओपन करके चेक कर लें कि आपका पेमेंट कन्फर्मेशन मतलब कंफर्म हो गया है या नहीं। और जिन स्टूडेंट्स का पेमेंट नहीं हुआ था वो फाइनल रजिस्ट्रेशन जल्द से जल्द कर दे। शायद अभी भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो, लेकिन मैं एक बात बोलूँगा कि अर्ली मॉर्निंग या, अ, रात के समय करें, सर्वर उस समय ज़्यादा सही रहता है और पेमेंट हो जाएगा। आप ट्राई करें, पेमेंट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो 11 मई के पहले कर दें। अगला है IPU का, गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्था यूनिवर्सिटी का, और ये दिल्ली में है। मैं आप सभी को बता दूं कि फ्रेंड, जिन स्टूडेंट्स ने इसमें अप्लाई किया था तो इसका भी डेट जो है आपका, अ, एक्सटेंड कर दिया गया है। एप्लीकेशन फॉर्म का 25, अ, मई कर दिया गया है। तो आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ओपन करके आप चेक जरूर करें। ये इसका वेबसाइट है। मैं बता दूं कि इसमें MBBS, BDS और आयुर्वेदिक के लिए, होम्योपैथी के लिए भी इसमें रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होता है, लेकिन इस सभी, इन सभी कॉलेज में एडमिशन neet के थ्रू होगा, लेकिन रजिस्ट्रेशन आप सभी को अभी ही करना होगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं IPU में, 5 कॉलेज हैं MBBS का, तो इसमें करा सकते हैं। मैंने वीडियो बना दी, इसके रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया हुआ है कौन कौन सा कॉलेज है। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं, मैंने इस वीडियो का लिंक दे दिया है। नेक्स्ट अपडेट है, अपडेट्स है ICAR का, यानी एग्रीकल्चर का। तो फ्रेंड बता दूं कि एग्रीकल्चर का एग्जाम होने वाला था 1 जून को, 1 जून को, और एडमिट कार्ड रिलीज होने वाला था 8 मई को। लेकिन फ्रेंड बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसके रिलेटेड मुझे मैसेज कर रहे थे, तो मैंने, मैं उन सभी स्टूडेंट्स को बता देना चाहूँगा कि इसका भी एग्जाम अब पोस्टपोन होगा, ये एग्जाम नहीं होगा। लेकिन पता नहीं अभी तक इसका अपडेट्स क्यों नहीं दिया गया, पोस्टपोन का मुझे नहीं पता। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं कि आप निश्चिंत रहें, इसका भी एग्जाम नहीं होगा, ये एग्जाम पोस्टपोन होगा जरूर। आज से कल तक इसका भी नोटिफिकेशन आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो 1 जून को एग्जाम नहीं होगा एग्रीकल्चर का, इसका भी डेट फर्दर एक्सटेंड किया जाएगा। अब डेट कब तक दिया जाएगा तो आप निश्चिंत रहें, डेट जब भी आएगा मैं आप सभी को बता दूं, और नोटिफिकेशन ऑफिशियली जल्द ही इसका भी आप सभी को मिल जाएगा। तो अभी के लिए इतना ही। Smart Naukri चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको टाइम टू टाइम अपडेट्स मिलता रहे, and hit the bell icon. Thanks for watching video.